हेलो इन्वेस्टार्स, वेलकम टू धमकास्टॉक चनल, आज हम लोग डिसकस करेंगे वेसु भियास इंडिया लिमिटर सेयर के बारे में, तो पहले हम लोग इस सेयर का फंडमेंटल डेटा चेक करेंगे, उसके बाद इस सेयर का टेक्निकल चर्ट का एनालाइसिस करेंगे, एन उसके बाद जानेंगे इस सेयर का नेक्स टार्गेट क्या हो सकता है, तो पूरा डेटल जानने के लिए वीडियो में अंतक बन रहे, तो देखिए, आज के डेपे एस सेयर हाई गया था, 1479.55, लो गया था, 1367, एन आज के डेपे इस सेयर ने रिटन देया 2.29% का, एन क पैस भेलू है, रूपीज 2,361.69 करोर, एन पी ए रेश्यो है, 34.06, इस कमपनी के उपर आज के डेपे किसी भी तरीके का कुछ भी डेप नहीं है, कमपनी बिलको ली एक अपका डेप फ्री कमपनी है, जो की फान्नमेंटल एक अच्छा बात है, एन कमपनी के पास अभी कैस है, रूपीज 553.94 करोर, एन इस कमपनी का कैस फ्राइस पर प्रफिट का रेश्यो है, 1.24, अगर किसी भी कमपनी का कैस फ्राइस पर प्रफिट का रेश्यो एक और एक से ज़्यादा होता है, तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और या पर एक से ज़्यादा ही है, इस कम में profit growth हुआ था 28.28% and sales growth हुआ था 32.03% यह जो company है Vesuvius India इस company में promoters का holding है 55.57% DIY का holding है 24.47% public का holding है 19.37% and FII का holding है 0.6% अगर किसी भी company में promoters का holding 40% और उससे ज्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा बाहनता है यह पर 40% से ज्यादा ही है और एक चीज़ देखिए जो अपका 55.57% promoters का holding है इसमें अपका कुछ भी share pledge नहीं है present share का जो percentage है बलकुल 0 है जो की fundamentally एक अच्छा बात है तो अभी देखिए मैंने computer screen पे इस share का last 5 quarter का quarterly result open के लिया तो देखिए पहले हमें थोरा सा net sales देख लेंगे तो देखिए जून 2022 के quarter में इस company में net sales हुआ है 329.65 करोर जो की इसका जो पिछला last 4 quarter का net sales से उसके मुकाबले ज़्यादा है अगर हम लोग यहाँ पर operating profit की बात करेंगे तो last quarter में operating profit हुआ है 40.98 करोर जो पिछला last 4 quarter का operating profit है उसके मुकाबले ज़्यादा है अगर हम लोग यहाँ पर net profit की बात करेंगे तो देखिए last quarter में net profit हुआ है 29.43 करोर जो पिछला last 4 quarter का net profit है उसके मुकाबले ज़्यादा है मतलब overall अगर बात करेंगे तो एस share का June 2022 का जो Q1 का result निकला है वो आपका अच्छा निकला है और एक चीज़ दखें मार्केट के 100% analyst investor को एस share आपका बाइस सज़ेस्ट कर रहा है जो की एक अच्छा बात है और एक company हर एक year पे अच्छा कासर आपका revenue भी जनरेट करता है और continuously profit में भी है जो की fundamentally एक अच्छा बात है और इस company ने अभी तक maximum return दिया है आपका 1693.48 परसंगा तो आभी हम लोग क्या करेंगे सीज़े चला जाएंगे इस share का चार्ट पर नुआ पर जाकि इस share का चार्ट का भी एक बार analysis कर लेंगे लेकिन उससे पहले आप लोगों से request है अगर आप लोग मेरे चनल पर नए हो तो मेरे चनल को subscribe कर लेजीगा आप लोगों के पास automatic notification चलागा और एक बात पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे कुछ भी informative लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देजीगा क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज अच्छा अच्छा से अढ़ों के उसके ओपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है तो चार्ट पे जाने से पहले और एक चीज़ देखिए यह जो कंपनी है फेसू वियास इंडिया ये कंपनी आपका पहले एक बाद देख लिए अगर मंथी चार्ट मे इस चार्ट पर तो आभ देखिए मैंने कंप्लुटर इसके बाद देखिए ACR आपका अप्टेंड में जा रहा ठीक है एन आच के डे पे भी आप हम लोगों को पॉजिटिव केंडल ही फिर्म होता हो दिखा डेली चार्ट के इस सबसे अभी ACR आपका 50 days to 100 days और 100 days ती में moving average का जो लाइन है इसके उपर डिक्टेट करता हुआ दिख रहा है ओके अगर RSI की बात करेंगे तो RSI भी यहाँ पर देखिए आपका above 60 है और MACD भी आपका zero points उपर है मतलब बेली चार्ट में ज्यादा तर इंडिकेटर यहाँ पर हम लोगों को बुलिस इंडिकेटर ने दिखा रहा है ओके तो अभी देखिए मैंने computer screen पर इस चरक आपका weekly chart भी open के ल आज के देखिए आपे हम लोगों को बहुत ही एक आपका positive बन्तर अभी जो current week चल रहा है इस week में आपे हम लोगों को बहुत ही एक आपका positive candle फर्म होता हो दिखा है और अभी इस week में क्या किया है इसका देखिए मैंने उपर के तरफ एक आपका red color का line डॉर करके रहा हुआ आपका strong resistant line है इस resistant line को भी बेक कर दिया इसको उपर भी close किया है जो की टेक्निक लिए एक अच्छा बात है अगर हम लोग moving averages की बात करेंगा तो देखिए विकली चार्ट में भी ज्यादा तर इंडिकेटर याप हम लोगों को बोली सी इंडिकर से दिखा रहा है तो अभी इ market price चला है लगबग आपका रूपीश 1425, 1430 अगर लगबग इसी range पे ACR को खईद जाए तो मेरे ही साब से आने वाले लगबग दो मेन में ACR आपका रूपीश 1600 का जो टार्गेट है उसको भी achieve कर सकता है लेकिन कुछ भी action लेने से पहले अपका जो final sale advisor है उससे एक बाद ज college है उसके उपर base करके वीडियो बना के आप लोगों को सही information देने की कोशिश करता हूँ कि कॉंसेश्य टेक्निकली कैसा है कॉंसेश्य फांडमेंटली कैसा है तो आज कले इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए आप सब एको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद